प्रार्थना मतलब आप भगवान को बता रहे हैं कि क्या करना है आपको लगता है आप भगवान के सलाहकार है ध्यान का मतलब है आप बस चुप हो गए अगर आप बस बिल्कुल चुप हो गए तो हर वो चीज जो आपके साथ होई चाहिए आपके साथ होगी तो भौतिक से परे के आयाम को छूने का मतलब है आप उस आयाम को छूना चाहते हैं जो भौतिक का आधार है जब आप भौतिक का आधार कहते हैं तो आप कह रहे हैं कि आपकी रुची स्रिष्टी में नहीं बलकि स्रिष्टी के स्रोत में है अगर आप जाकर स्रिष्टा या विधाता के सामने खड़े होते हैं तो कम से कम वहाँ तो आपको अपने विचारों को नीचे रख देना चाहिए थोड़ी देर के लिए तो आपके विचारों को नीचे रख देना चाहिए जब विधाता ही यहाँ है है की नहीं क्या वो खुद सबसे बड़े विचार नहीं है यह ऐसा हुआ पेंजिलवेनिया में एक आदमी था आप कहां से हैं आह वहाँ बारिश होती है बार नहीं आती तभी तो हम सियाटल को समुद्री किनारे पर देख सकते हैं वरना उस जगा पर बार आ जाती तो पेंजिलवेनिया पेंजिलवेनिया में एक आदमी था एक बहुती बड़ी बार आई और अगर एक जोग के अंदर जोग है तो आपको दिक्कत तो नहीं आप ठीक है बार आ रही थी पानी भरता जा रहा था और एक युवा उत्साही पत्रकार हर चरण की हर घंटे की रिपोर्ट दे रहा था कि बार कैसे बढ़ रही है क्योंकि यही पत्रकारिता है कोई डूब रहा है दुनिया को दिखाओ यह आदमी डूब रहा है उसे डूबता हुआ देखिए इसका वीडियो लेकर सब को दिखाएं कि आदमी कैसे डूबता है आप कैमरे को फेंक कर आदमी को न बचाएं ना आप पूरी दुनिया को दिखाएं कि बाढ़ में आदमी कैसे डूब सकता है तो ये वीडियो कैमरे वारे दिन नहीं है बस मॉर्स कोड से ही रिपोर्ट भेजी जा रही है तो उसने एक रिपोर्ट भेजी बड़े अच्छे ढंक से उसने लिखा भगवान बैठ कर देख रहे हैं और पेंसिल्वेनिया के इस हिस्से में पानी भर रहा है और घर गिर रहे हैं और बहुत कुछ अच्छे ढंक से इसका वर्णन किया तब तुरंथ एडिटर ने जवाब दिया बाड को छोड़ो भगवान का इंटर्व्यू लो भगवान बैठ कर देख रहे हैं न उसने सोचावे वहीं कहीं है बाड को छोड़ो भगवान का इंटर्व्यू लो पर वो उनका इंटर्व्यू नहीं ले पाए बाड बढ़ती गई कई घर ढूप गए कई लोग मारे गए पर एक आदमी बच गया ये आदमी जो बच गया उसने न्यूयॉक शेहर जाकर लोगों के बीच शेहर किया कि कैसे वो पेंसिलवेनिया की बाड से बच गया जहां इतने सारे लोग मारे गए लोगे कठा हो गए तब उसने बॉस्टन जाकर बताया कि कैसे वो पेंसिलवेनिया की बाड से बच गया फिर और ज्यादा लोगे कठा हुए तब उसने सियाटर लाकर शेर किया कि कैसे वो बच गया फिर और भी ज्यादा लोग इकठा हुए तब उसने एक रोडशो शुरू किया शेहर शेहर जाकर बताया कि कैसे वो पिंसिलवेनिया बार से बच गया वो अमेरिका में एक जाना माना वक्ता बन गया और फिर स्वाभाविक रूप से हर अमेरिकी को अपने जीवन काल में एक किताब लिखनी ही होती है तो उसने एक किताब लिखी कि कैसे वो पिंसिलवेनिया बार से बच गया ये मशूर हो गई उसने हर जगा बात की और उसका काम अंतरराश्ट्री हो गया वो लखपती बन गया, लाखों किताबे बेची पूरी जिन्दगी उसने सिर्फ यही बात की कि कैसे वो पिंसिलवेनिया बार से बच गया और एक दिन वो मर गया बार में नहीं, वो मर गया और लोगों ने एक सभा की वो स्वर्ख के द्वार से गया और वहाँ लोगों की एक सभा थी और बोलने का मौका था कुछ लोग बोल सकते थे तो उसने भगल के लोगों से कहा मैं अपना अनुभव शेर करूँगा कि कैसे मैं पिंसिलवेनिया बार से बच गया किसी ने उसे कोहनी मार कर कहा दर्शकों में नोवा बैठा है ठीक है तो हो जो स्रिष्टी का स्रोत है उनके सामने जा खड़े होकर उन पर अपने विचार मत भेंकिये आप उनके विचारों की एक कलपना मात रहें अगर उन्होंने अपना विचार वापिस ले लिया आप खत्म तो अपने विचार मत खड़े करिये यही ध्यान का सार है प्रार्थना मतलब आप भगवान को बता रहे हैं क्या करना है आपको लगता है आप भगवान के सलाहकार है दियान का मतलब है आपने अपनी सीमाओं को समझ लिया है अब आप बस चुप बैठें अगर आप बस चुप हो जाएं बिल्कुल चुप, हर स्तर पर बिल्कुल चुप हो जाएं तो हर वो चीज जो आपके साथ होनी चाहिए आपके साथ होगी ट्रेनिंग बस उन्हें चुप होने में मदद करने की है कि आप अपने मुर्खता पूर्ण विचार स्रिष्टा पर न फेकें आप बस चुप रहें झाल